दुनिया भर में कोरोना वाइरस संक्रमित होने वालों की तादाद बढ़कर 5,65,009 हो गई है वही मरने वालों की संक्या 25,410 हो गई है हर घंटी संक्रमित होने वालों और मरने वालों की संक्या बढ़ती जा रही है ऐसे में दुनिया बर के विशेशग्यों को ये पता लगाने में काफी मुश्किल पेश आ रही है कि इस वाइरस की चपेट में आने वालों की मृत्योधर कितने प्रतीशत है फिर भी हमने शुकरवार राद 9 बजे तक उपलब संक्या के आधार पर ये जानने की कोशिश की है कि अगर कोई व्यक्ति संक्रमित हो जाता है तो उसके स्वर्थ होने की कितनी उमीद है हाई नतीजी के आधार पर कहा जा सकता है कि कोरोना वाइरस से मुकाबले में आपको गबराने की नहीं सातर कोर सजग रहने की जरूरत है साथ ही यह भी जरूरी है कि आप विशे शग्यों के बताए सुरक्षा वबचाव उपायों को अमल में लाते रहे शोटकरताओं के मताबिक उपलब संक्या के आदार पर अगर आप संक्रमित हो भी चाते हैं तो आपके ठीक होने की 95.6% उमीद है अमेरिका संक्रमितों के मामले में सुची में सबसे उपर पहुंच गया है वहाँ अब तक 92,206 लोग संक्रमित हो चुके है इनमें 1,391 लोगों की मौत हो चुकी है वही ठीक होने वालों के संक्या भी अमेरिका को चिंटित करने वाली है अब तक वहाँ 1,889 लोगी सुष्टोकर घर लोटे हैं वहीं दूशे नमबर पर मौझूद चीन में संक्रमेंट के नए मामलों की संक्या बहुत दीमी हो गई है चीन में अब तक 81,340 लोग संक्रमेंट हो चुके हैं इन में 3,292 लोगों की मौत हुई है यहां 74,588 लोग सुष्टोकर घर लोट चुके हैं भारत में भी 874 लोग संक्रमेंट के शिकार हो चुके हैं इन में 20 लोग ही मौत हो चुकी है जबकि 73 लोग ठीक हो चुके हैं इसादार पर भारत में संक्रमेंट होने के बाद भी सुष्टोने की उम्मीद 97.8 दी है